दोस्तों NHPC लिमिटेड की बात करें, यहाँ पे दो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। एक तरफ तो इसको काफ़ी शानदार रेटिंग मिली है और दूसरी तरफ यह मॉर्गन स्टैनली के ग्लोबल इंडेक्स में शामिल होने जा रहे हैं। तो यहाँ पे इन सारी अपडेट को समझने की कोशिश करेंगे और क्या इस समय हमें NHPC में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि स्टॉक फिर से 100 को क्रॉस करने को तैयार हो चुका है। पिछले कुछ दिनों से स्टॉक काफ़ी दबाव में था, लेकिन स्टॉक के अंदर धीरे धीरे तेज़ी बनने लगी है। क्या इस तेज़ी का फ़ायदा उठा के हमें इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए? क्या ये एक बड़ा मल्टी बैगर बनने की तरफ आगे बढ़ रहा है? जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ हम vodafone idea को डिस्कस करने वाले हैं। vodafone idea फंड रेजिंग के प्लान को मंजूरी दे चुका है। क्या आने वाले समय भारी भरकम फंड रेजिंग हो सकती है? क्या एफपीओ के माध्यम से फंड रेज करके वोडाफोन अपनी सारी चिंताओं से बाहर निकल सकता है? क्या ये छोटा पेनी स्टॉक एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है? इन सारी सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले NHPC लिमिटेड के कारोबार की बात कर लें तो स्टॉक की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई 93.80 पर, क्लोजिंग कल की 93.20 के आसपास थी। इंट्राडे में 93.40 का लो बना, यानी आज दिन में गिरावट बिल्कुल इस स्टॉक के अंदर देखने को नहीं मिली। जो हाई बना वो 95.50 का है, यानी फिर से 95 के स्तर को इसने छू लिया है। अभी इस समय स्टॉक 94.65 के आसपास ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 1.56% की तेजी देखने को मिली है। काफ़ी अच्छा लग रहा है स्टॉक ये। आ, वैसे देख सकते हो पिछले एक साल में इसने 135% का बम्पर रिटर्न दिया लोगों को। फोर्टी रुपीज़ के आसपास जो स्टॉक था वो 94 के आसपास और 115 तक ऑलरेडी जाके आ चुका है। तो देख सकते हो कि ये, ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट को प्रमोट करने के लिए सरकार ने इस कंपनी को बनाया था। लेकिन अब आप देखो कि सोलर प्रोजेक्ट कंपनी कर रही है अलग अलग स्टेट में बहुत सारे प्रोजेक्ट के लिए और काफ़ी बड़ा इसके लिए फंड रेजिंग भी तैयारी कर चुकी है। तो कुल मिला के अच्छा खासा यहाँ पे संभावना पॉजिटिव बन रही है। अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है तो यहाँ पे एक्सचेंज को जानकारी दी गई कि NHPC लिमिटेड ने पार्टिसिपेट किया था S and P global corporate sustainability ये अचीवमेंट के। आप देख सकते हो इसमें ये जो डाउ जोन का सस्टेनेबिलिटी वर्ल्ड इंडेक्स है, इस इंडेक्स के अंदर इनको काफ़ी बड़ा अचीवमेंट मिला है। S and P global E S G score इनका 48 के आसपास रहा है, जो काफ़ी शानदार है। और देख सकते हो कि एस एन पी ग्लोबल की तरफ से E S G score seventeen N H P limited को दिया था नवंबर 2022 में, जो इस समय 48 तक पहुंच गया है। तो देख सकते हो कि इनका जो इंडेक्स के अंदर इनकी जो रैंकिंग है वो काफ़ी सुधरी है। ई एस जी स्कोर इनका 48 तक पहुंचा है, ये बहुत अच्छी बात है। यानी लगातार इनका ई एस जी स्कोर बढ़ रहा है और एक तरह से कह सकते हैं इसकी सेहत मजबूत हो रही है।
एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, MSCI Index के अंदर बदलाव होने जा रहा है और इसमें देखो कि nhpc के साथ मिलकर 12 अलग स्टॉक है जो इस इंडेक्स का हिस्सा बने जा रहे हैं। पेटीएम इस इंडेक्स से बाहर निकल जाएगा। तो Indus Tower, Sundaram finance, solar industries India limited, Mankind pharma, ये ट्वेल्व स्टॉक है जो MSCI ग्लोबल इंडेक्स के अंदर शामिल होने जा रहे हैं। और ऑन नाइन्टी सेवन कम्युनिकेशन की जो पेरेंट कंपनी है पेटीएम, इसको इस इंडेक्स से बाहर किया जा रहा है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि MSCI Index के अंदर टोटल जो इनफ्लो होगा वो टू बिलियन डॉलर के आसपास आने का संभावना नोमा एस्टिमेट ने लगाया है। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसमें इंडस टावर के अंदर करीब 189 मिलियन डॉलर का पैसिव इनफ्लो आ सकता है। सुंदरम फाइनेंस के अंदर भी देखें तो 174 मिलियन डॉलर का निवेश की संभावना, सोलर इंडस्ट्रीज के अंदर 164 मिलियन डॉलर का नया इन्वेस्टमेंट आ सकता है। अब दूसरी तरफ देखें तो यहाँ पे Mankind pharma, Jindal stainless, Torrent pharma, NHPC limited और बॉस इन कंपनी के अंदर जो पैसिव इनफ्लो वो 150 मिलियन डॉलर के आसपास आने की संभावना बनी है। इसके अलावा देखें तो Canara bank, Zydus life science, Oracle finance limited, Oberoi realty, ये भी मॉर्गन स्टैनली ग्लोबल इंडेक्स का शामिल हो सकते हैं और इनका जो इनफ्लो रहेगा वो 100 मिलियन डॉलर के आसपास आने की संभावना है। दूसरी तरफ पेटीएम की वजह से जो सेवेंटी फोर मिलियन डॉलर का आउटफ्लो हो सकता है, यानी सेवेंटी फोर परसेंट जो निवेश है वो कम होता हुआ दिखाई देगा पेटीएम में। तो यहाँ पे देखो कि जो कट ऑफ पीरियड है इसका इंडेक्स का वो 24 मई को हो है और रिव्यू होगा और उसमें 17 अप्रैल से देख सकते हो कि 31 अप्रैल के बीच में अनाउंसमेंट हो जाएगी और 13 मई से आप देखो कि इस इंडेक्स के अंदर इसको शामिल किया जाएगा और जो एडजस्टमेंट होगा वो 31 मई से होगा। तो आने वाले मई महीने से यह NHPC लिमिटेड जो है मॉर्गन स्टैनली के इंडेक्स के अंदर शामिल होगा। तो इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट 13 मई को होगी और 31 मई से इसके अंदर शामिल होगा। यह अभिलाष पगारिया जो हेड है नोमा अल्टरनेटिव के, उनकी तरफ से कहा गया है। तो कुल मिला के एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। ऐसे में nhpc में 100 के पहले निवेश करना चाहिए, 100 के बाद ये बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। एक बार इसके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 85 का पहला सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो 82 तक स्टॉक जा सकता है। गिरावट और बढ़ी तो 79 तक जाने की संभावना है। तो ये तभी पॉसिबल है जब बाजार में काफ़ी बड़ी गिरावट हो। पॉजिटिव माहौल बना तो 92 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो चुका है। सेकंड रेजिस्टेंस 94 के आसपास है और इंट्राडे में ये भी ब्रेक हो चुका है। सेकंड रेजिस्टेंस अब 98 के आसपास, बिल्कुल 100 के आसपास स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा। एक बार 100 को पार कर लिया तो ये बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। ऐसे में ये अच्छा मौका है कि आप NHPC लिमिटेड में निवेश कर लें। अब हम vodafone idea की तरफ चलते हैं। तो स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई आज 14 पर, कल की क्लोजिंग 13.55 थी, इंट्राडे में 14.10 का हाई भी बना, लेकिन ऊपर के लेवल से आ गई प्रॉफिट बुकिंग और इसने 13.05 का लो बना है। और इस समय अगर आप देखें तो स्टॉक आपको 13.45 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जहां पे 0.74% की गिरावट देखने को मिल रही है। ये जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है कि इस समय जो वित्तीय संकट से जूझ रही है vodafone idea, शेयर होल्डर ने इक्विटी और इक्विटी लिंक सिक्योरिटीज से बीस हज़ार करोड़ रुपए के फंड रेज को मंजूरी दे दी है। इस खबर के बाद इसमें शेयरों में कल भी अच्छी तेज़ी बनी और आज भी सुबह तेज़ी काफ़ी अच्छी रही। तो देख सकते हो कि इस फंड रेजिंग के माध्यम से जो फोर जी नेटवर्क है उसका और विस्तार किया जाएगा। इसके अलावा कंपनी 5G mobile service को भी रोल आउट कर पाएंगे। करीब एक महीने पहले vodafone idea के प्रमोटर आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन कुमार मंगलम बिरला ने कहा था कि कंपनी बाहरी निवेशकों की तलाश कर रही है और इक्विटी और डेट के जरिए करीब फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ की फंड रेजिंग की तैयारी कर रही है। हालांकि कुछ ब्रोकरेज हाउस है, उन्होंने कंपनी की तरफ से फंड जुटाने की कवायद को नाकाफ़ी बताया। नोमुरा, जो नोमुरा की तरफ से भी सात रुपये के टारगेट के साथ इसमें सेल की सलाह दी थी और कंपनी पर करीब 2.14 लाख करोड़ रुपए का ग्रॉस डेट बाकी है। 27 फरवरी 2024 को कंपनी की तरफ से फंड जुटाने का जो ऐलान किया गया था उसको इस फंड से फोर जी सर्विस को रोल आउट करने के लिए और फाइव जी पर खर्च करने की बात कही गई थी। तो फिलहाल कंपनी संकट से गुजर रही है क्योंकि कंपनी की भी फाइव जी सर्विस भी शुरू नहीं हो पाई है। कंपनी कोशिश पूरी कर रही है कि किसी भी तरह से अपने कारोबार को आगे बढ़ाए। और देख सकते हो कि जियो और एयरटेल ऑलरेडी पहले से फाइव जी सर्विस लॉन्च कर चुके हैं। हर छोटे शहर में भी इनकी सर्विस है और गाँवों तक भी सर्विस पहुंच चुकी है। आइडिया अभी तक ऐसा नहीं कर पाए और vodafone idea फ़िलहाल देख सकते हो कि ये जो इस फंड रेजिंग के लिए कंपनी की तरफ से 2 अप्रैल को देख सकते हो कि एजीएम का आयोजन किया गया था और इसमें देख सकते हो कि प्रमोटर ने वादा किया था कि वो प्रस्तावित इक्विटी वृद्धि में हिस्सा लेंगे। और जो एक्स्ट्रा देख सकते हो कि इस समय जो संभावना बन रही है कि कंपनी फंड रेज कर सकती है। और यहाँ पे देख सकते हो कि जो वोटिंग की थी उस वोटिंग में भी भारी बहुमत से इस फंड रेजिंग के प्रस्ताव को मंजूरी मिली है। 99% शेयरधारकों ने इसकी सहमति दे दी है। प्रमोटर ग्रुप की तरफ से भी प्रस्ताव को 100% समर्थन हासिल हुआ है। वहीं पब्लिक इंस्टीट्यूशन की तरफ से भी प्रस्ताव को समर्थन देने वाले शेयरधारक की संख्या 97.65% के आसपास है। पब्लिक नॉन इंस्टीट्यूशन कैटेगरी की तरफ से भी रकम जुटाने के लिए 99% लोगों ने मंजूरी दे दी है, यानी फंड रेजिंग की पूरी तैयारी की है। यहाँ पे प्रमोटर की तरफ से भी 2075 करोड़ रुपये के फंड लगाने की बात कही गई है। कंपनी यहाँ पे देख सकते हो कि पूरी कोशिश करी है और आप देख सकते हो कि आने वाले समय कुछ संभावना पॉजिटिव बन सकती है, लेकिन कंपनी बहुत सारे संकट से जूझ रही है और ऐसे में जो इन्वेस्टर है उनको रिस्क के साथ में ही निवेश के बारे में सोचना चाहिए। ये रिस्की स्टॉक है और आप देख सकते हो कि अभी जब तक बड़ा फंड इसको नहीं मिलेगा मुसीबत इसकी कम नहीं होगी। वैसे पिछला जो क्वार्टर थ्री था वो ठीक था कंपनी के लिए, कंपनी ने कुछ बेहतर प्रदर्शन किया। इस बार आशा करेगा उससे उम्मीद के हिसाब से अगर रिजल्ट होगा तो फिर इसकी प्राइस थोड़ी बढ़ सकती है। रेवेन्यू फिलहाल दिसंबर में 10.67 थाउजेंड करोड़ के आसपास था, जहाँ पे 0.56% की वृद्धि देखने को मिली। Net income minus six point nine nine thousand crore के आसपास, जहाँ पे twelve point five seven percent की ईयर ऑन बेसिस पे हमें वृद्धि देखने को मिली। और यहाँ पे net profit margin minus sixty five point four six percent है, जहाँ पे thirteen point zero four percent की ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को मिली। तो कुल मिला के देख सकते हो कि अभी कंपनी भले लॉस में हो, लेकिन जो लॉस है थोड़ा सा कम हुआ है।
और ऐसे में कंपनी की जो कोशिश है वो रंग लाएगी तो फिर इसकी प्राइस बढ़ सकती है, लेकिन रिस्की है तो आप ये सोच समझ के इसमें थोड़ा सा निवेश के बारे में सोचें। ज़्यादा निवेश तो बिल्कुल ना करें क्योंकि अभी भी इसके लिए बहुत सारी प्रॉब्लम है। अभी ये बहुत पिछड़ गया अपने पेयर जो कंपनियों की तुलना में, चाहे vodafone idea की बात करें तो वो जियो और एयरटेल से बहुत पीछे, और ऐसे में रिस्क बहुत ज़्यादा है और इसीलिए बड़ा निवेश इसमें करने से फिलहाल बचे। एक क्लियरिटी आने दे उसके बाद में ही निवेश के बारे में सोचें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.